आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसी amazing kitchen tips लेकर आई हूँ जो हर होम मेकर को स्मार्ट बनाती है। इसी वीडियो में मैं होली के लिए स्किन फ्रेंडली हर्बल कलर भी बनाने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। Hello everyone, मैं हूं अंजना। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को हम। मेरी जो फर्स्ट किचन टिप्स है वो लेमन को लेकर है। अक्सर लेमन यूज़ करने के बाद हम उनके छिलकों को फेंक देते हैं, लेकिन लेमन के छिलकों में लेमन से भी ज़्यादा पावर होती है। एक पैन में मैंने लिए हैं लेमन के छिलके और इसमें मैंने डाल दिया है पानी। इस पानी को हमने अच्छे से बॉईल करना है। मैंने पाँच लेमन के छिलके और एक गिलास पानी लिया है। इसी में डाल देंगे एक चम्मच के करीब बेकिंग सोडा और एक चम्मच ही इसमें हम डाल देंगे सोल्ट और इसी में डाल देंगे चार से पाँच चम्मच लिक्विड डिश वॉश क्लीनर और इन सबको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें एक बॉयल आने देंगे। एक बॉयल आने के बाद फ्लेम को बंद करेंगे और इसे ठंडा करेंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए तब हम लेंगे एक एम्प्टी बोतल। कोई भी हम एम्प्टी बोतल ले सकते हैं और इसे इस एम्प्टी बोतल में फिल करेंगे। और ये बन जाएगा हमारा बिना केमिकल एक पावरफुल क्लीनर। इससे हम किचन को क्लीन कर सकते हैं। किचन के काउंटर टॉप को, गैस चूल्हे को इससे हम क्लीन कर सकते हैं। इससे किचन भी चमकने लगेगा और किचन बैक्टीरिया फ्री रहेगा। टिप्स अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की ओर। मेरी जो नेक्स्ट किचन टिप्स है वो ग्रेवी वाली सब्जी को लेकर है। जब भी हम ग्रेवी वाली सब्जी बनाते हैं तो ग्रेवी के लिए हम उसमें पानी डालते हैं। तो ग्रेवी के लिए हमेशा हमें गर्म पानी का ही यूज़ करना चाहिए, इससे सब्जी टेस्टी बनती है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट किचन टिप्स की ओर। मेरी जो नेक्स्ट किचन टिप्स है वो कढ़ी को लेकर है। पकोड़े वाली कढ़ी सभी खाना पसंद करते हैं, लेकिन कई बार पकोड़े निकालने का टाइम नहीं होता, तो हम बिना पकोड़े के भी पकोड़े वाली कढ़ी बना सकते हैं। लेकिन पकोड़े की जगह हम यूज़ करेंगे रायता बूंदी का। रायता बूंदी डालने से भी कढ़ी में पकोड़े वाली कढ़ी का ही टेस्ट आएगा। रायता बूंदी डालने के बाद दो से तीन मिनट तक इसे हम पकने देंगे।
सबसे लास्ट में क्रश करके हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी और बन जाएगी हमारी बिना पकोड़े के पकोड़े वाली टेस्टी कढ़ी। जब भी इस टिप्स को ट्राई करें, मुझे कमेंट ज़रूर करना। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट किचन टिप्स की ओर। नॉर्मली हम सभी के घरों में आयरन के तवे का ही यूज़ होता है, लेकिन यूज़ करते करते ये इतना गंदा हो जाता है कि इसकी डीप क्लीनिंग ज़रूरी हो जाती है। तो ऐसा क्या करें कि ये तवा चमकने लगे? तो इसके लिए सबसे पहले तवे के ऊपर हम डालेंगे विनेगर। गैस को मैंने ऑन कर दिया है और इसी विनेगर में डालेंगे हाफ चम्मच के करीब बेकिंग सोडा और लेमन यूज़ करने के बाद जो छिलका बचता है उस छिलके को हम एक फोक में फंसाएंगे और इससे हम तवे को क्लीन करेंगे। दो से चार मिनट तक बस इसी से हमें रब करते रहना है। विनेगर जो होता है वो विटामिन सी रिच होता है। जैसे ही पानी में उबाल आता है, खट्टेपन की वजह से तवा अपने आप साफ होने लगता है। बस पानी को हमने चारों ओर फैला देना है। थोड़ा सा रब करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा डिश वॉश क्लीनर भी ऐड करेंगे और जो जगह ज़्यादा गंदी है उसे हम रगड़ कर साफ़ करेंगे। इसके लिए मैंने एक ईंट का टुकड़ा लिया है। तो आप देखेंगे कि बिना किसी मेहनत के बहुत कम समय में तवा चमकने लगेगा। इसके बाद तवे को वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद देखिएगा तवा एकदम चमकने लगेगा। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट किचन टिप्स की ओर। नेक्स्ट किचन टिप्स में हम बनाने वाले हैं होली खेलने के लिए skin friendly herbal colour. Colour बनाने के लिए मैंने लिया है अरारोट और इसमें मैंने ऐड किया है ग्रीन फूड कलर। इस फूड कलर को अच्छे से हमने मिक्स करना है। थोड़ा थोड़ा फूड कलर और भी हम डाल सकते हैं और मिक्स करने के बाद इसे हम सूखने के लिए छोड़ देंगे। इसी प्रकार से हम अलग-अलग फूड कलर से अलग-अलग होली खेलने के लिए कलर बना सकते हैं। ये मैंने बनाया है पिंक कलर। इसी प्रकार से मैंने अरारोट में ऑरेंज कलर ऐड करके येलो कलर बनाया है।
इन सब कलर को सूखने के लिए छोड़ देंगे। ये मैंने ली है नीम की पत्तियाँ। इन नीम की पत्तियों को अच्छे से वॉश कर लिया है और इन्हें मैं करूँगी पाँच मिनट के लिए माइक्रोवेव। पाँच मिनट के बाद ये जो पत्तियाँ हैं वो अच्छे से सूख जाएँगी। सूखने के बाद इन्हें हम ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे। पीसने के बाद ये बन जाएगा ग्रीन कलर। अब इसे हम छान लेंगे। इसी प्रकार से गुलाब की पत्तियों से हम पिंक कलर बना सकते हैं। इन्हें भी सूखने के बाद ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे और उसके बाद इसे हम छान लेंगे। और जो कलर हमने फूड कलर से बनाया था वो कलर भी सूख चुके हैं। इन्हें भी ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे। पीसने के बाद इसे भी हमने छान लेना है। और छानने के बाद ये देखिए एकदम येलो कलर निकल कर आया है। इसी प्रकार से हम पिंक कलर, ग्रीन कलर इनको भी सूखने के बाद ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे और छान लेंगे। इसी प्रकार से हम हल्दी, बेसन, पालक, बीटरूट इन सभी से भी अपने खुद के स्किन फ्रेंडली कलर बना सकते हैं। इस प्रकार से बने कलर स्किन फ्रेंडली होते हैं। तो आप सभी को आने वाली होली के लिए मेरी तरफ से ढेरों शुभकामनाएं। इन सब में से आपको सबसे अच्छी किचन टिप्स कौन सी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में एक नई किचन टिप्स के साथ। Keep smiling, stay healthy.